नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम Fin10 में। आप देख रहे हैं Nation Mirror और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अग्रवाल। Fin10 की शुरुआत करते हैं जहां share market में आज सिर्फ मुनाफा वसूली हुई है। जी हां, आज कारोबारी हफ्ते के तीसरे दिन शेयर बाजार में मुनाफा वसूली देखी गई। सेंसेक्स 168 पॉइंट्स और निफ्टी 50 31 पॉइंट्स की गिरावट के साथ बंद हुआ। सेंसेक्स के 30 शेयर में से 17 में तेजी और 13 शेयर्स में गिरावट देखी गई है। वहीं बात करें निफ्टी 50 की तो निफ्टी 50 में 19 शेयर्स में तेजी और 31 शेयर्स में गिरावट रही। एफएमसीजी और ऑयल एंड गैस सेक्टर को छोड़कर सभी सेक्टर्स में तेजी रही। विदेशी निवेशकों ने आज करीब 5730 करोड़ रुपए के शेयर्स बेचे। वहीं घरेलू निवेशकों ने करीब 7000 करोड़ रुपए के शेयर खरीदे हैं। बाजार आज बढ़त के बाद आखिरी घंटे में फिसल कर बंद हुआ। Fin10 में अगली खबर, जहां आज सोना और चांदी के दाम में भारी गिरावट देखी गई है। आज सोने और चांदी के दामों में भारी गिरावट देखी गई, जिसमें 24 कैरेट सोने के भाव 892 रुपए गिरकर 7,408.32 रुपीस प्रति 10 ग्राम और चांदी का भाव 2,122 रुपीस गिरकर 88,290 रुपए प्रति किलो रहा। इस त्योहारी मौसम सोने और चांदी के दामों में गिरावट के कारण ज्यादा बिक्री की संभावना बनती दिख रही है। हालांकि अगर बाजार की बात करें तो बाजार में अभी भी आशंका की स्थिति बनी हुई है, लेकिन ज्वेलर्स एसोसिएशन का मानना है कि सोने और चांदी के दाम कुछ भी रहें, लेकिन धनतेरस और दिवाली के समय क्योंकि भारतीय मान्यता अनुसार इसकी खरीदी शुभ मानी जाती है, इसलिए मांग में फिलहाल कोई कमी की संभावना नहीं है। Fin10 में अगली खबर, जहां आरबीआई ने आशा अनुरूप ब्याज दरों में नहीं किया कोई बदलाव। जी हां, जैसे कि सभी को आशा थी और हमने भी अपने सोशल रिपोर्ट में कहा था कि उसी के अनुरूप आरबीआई ने ब्याज दरों में कोई भी बदलाव नहीं किया है। आरबीआई ने रेपो रेट को जस का तस 6.5% ही रखा, जिसका मतलब है आपकी ईएमआई ना ही बढ़ेगी और ना ही घटेगी। आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी कमेटी ने 10वीं बार ब्याज दरों में कोई बदलाव नहीं किया है। आरबीआई कमेटी के 6 सदस्यों में से 5 ने एकदम होकर ब्याज दर को न बदलने के पक्ष में वोट दिया। Fin10 में चौथी खबर, जहां आरबीआई गवर्नर श्री शशिकांत दास का महंगाई पर बयान सामने आया है। श्री शशिकांत दास ने अपने बयानों में कहा कि खाद्य पदार्थ के दाम में वृद्धि की वजह से महंगाई बढ़ सकती है। वैश्विक संकट, विपरीत मौसम, कमोडिटी कीमतों में तेजी और दुनिया के बाकी करेंसियों के मुकाबले में रुपए में कान उतर चढ़ाव के चलते महंगाई बढ़ने का जोखिम है। श्री दास ने कहा कि खुदरा महंगाई के लक्ष्य 4% पर बन रहे हैं। जीडीपी ग्रोथ पर उन्होंने कहा कि कारोबारी साल 2025 के दौरान यह 7.2% रह सकता है। कारोबारी साल 2026 की पहली तिमाही में इसे 7.2% से बढ़कर 7.3% रहने का अनुमान है। Fin10 में पांचवी खबर, जहां एनबीएफसी को आरबीआई गवर्नर की चेतावनी। आरबीआई गवर्नर श्री शशिकांत दास ने एनबीएफसी, इसका मतलब है नॉन बैंकिंग financial कंपनीज को चेतावनी दी है। जी हां, कि लैंडर्स को नियम की निगरानी पर सख्ती बरतनी होगी, क्योंकि अनसिक्योर्ड लोन यानी वो लोन जिसके एवरेज में कुछ भी गिरवी नहीं रखना पड़ता है, लेकिन लोन डिफॉल्ट रिकवरी में चुनौतियां देखी गई। खासकर 50,000 रुपए के नीचे की लोन राशि पर आरबीआई ने एनबीएफसी से यह भी जानना चाहता है कि ऐसे लोन पर अगर ब्याज दरें काफी अधिक है तो यह नियम का उल्लंघन माना जाएगा और एनबीएफसी को खुद ही कदम उठाने होंगे। और उनके बयान का एक अर्थ यह भी लगाया जा रहा है कि एनबीएफसी की अब मनमर्जी नहीं चलेगी और उन्हें पारदर्शी होकर नियमों के दायरे में ही काम करना होगा। और आरबीआई की नजर अब ऐसे एनबीएफसी पर है जो ग्राहकों से बहुत अधिक ब्याज दर, आर्थिक प्रोसेसिंग फीस, फोरक्लोजर चार्जेस और किसी भी अन्य मदों में अनावश्यक वसूली करते हैं। Fin10 में छठवीं खबर, जहां कैबिनेट बैठक में अहम फैसले लिए गए। आज प्रधानमंत्री जी की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक में 3 अहम फैसले लिए गए, जिसमें न्यूट्रिशन सिक्योरिटी के फैसले को मंजूरी दी गई, जिसके तहत देश में सबसे निचले स्तर पर रहने वाले लोगों का पोषक भोजन प्रदान करने की सुनिश्चितता की जाएगी। इसके अलावा बात करें नौवहन इतिहास को सामने रखने के लिए एक विकास योजना को भी मंजूरी दी गई है। इसके तहत लोथल गुजरात में नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा तीसरे अहम फैसले में देश की सीमाओं में लगे क्षेत्रों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर विस्तृत योजना को भी मंजूरी दी गई। इसके अंतर्गत पंजाब और राजस्थान के 2000 किलोमीटर के एरिया में नया रोड नेटवर्क बनाया जाएगा और इस रोड नेटवर्क को देश के दूसरे अहम नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। Fin10 में बढ़ते हैं सातवीं खबर की ओर, जहां भारत का अब तक का सबसे बड़ा IPO Hyundai Motors India Limited Bharat में अब तक रहने का सबसे बड़ा ipo 15 अक्टूबर को लेकर आ रहा है, जिसमें आवेदन करने की आखिरी तारीख 17 अक्टूबर है। इसकी शेयर लिस्टिंग 22 अक्टूबर को हो सकती है, यानी इस तारीख को Hyundai के शेयर बाजार में ट्रेड करने लगेंगे। देखने में दिलचस्प यह होगा कि ईरान इजराइल के चलते रोज बाजार में उतार चढ़ाव, क्रूड ऑयल के बढ़ते दाम और निवेशकों का चीन के प्रति झुकाव के चलते Hyundai का ipo बाजार में क्या धूम मचाता है। साइबर फ्रॉड और क्या है इसके बचने का गोल्डन पीरियड। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां हम आपको बता रहे हैं कि अगर आपके साथ किसी प्रकार का साइबर फ्रॉड हो गया है तो इससे बचाव के लिए आपको इसकी शिकायत गोल्डन पीरियड में करनी होगी, यानी फ्रॉड होने के 4 घंटे के अंदर। यह शिकायत आप NCRP यानी national cyber crime reporting portal पर दर्ज करा सकते हैं या 1930 पर कॉल या SMS कर कर भी दर्ज करा सकते हैं। साइबर अधिकारियों के अनुसार जो शिकायतें गोल्डन पीरियड में दर्ज होती हैं उन्हें पकड़ना आसान होता है और बढ़ते साइबर क्राइम की रोकथाम के लिए यह सेवा एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। बढ़ते हैं नौवीं खबर की ओर, जहां हम आपको बताने वाले हैं कि ओला इलेक्ट्रिक पर संकट आ गया है। जी हां, ग्राहकों की बढ़ती शिकायत पर सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने ओला मोटर्स को नोटिस जारी किया है, क्योंकि देश भर में करीब 10,000 ग्राहकों ने नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन पर ओला के खिलाफ शिकायत दर्ज की है। सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने ओला को 3 अक्टूबर का नोटिस भेजा है और उन्हें 18 अक्टूबर तक जवाब देने को कहा है। ज्यादातर शिकायतें ओला इलेक्ट्रिक से मिलने वाली सर्विसेज से जुड़ी हैं और ग्राहकों की शिकायत है कि ओला ने गाड़ी खरीदते समय सर्विस से संबंधित जो भी वादे किए थे ना वे पूरे किए हैं, जिससे उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। Fin10 में आखिरी और 10वीं खबर, आयुर्वेद और यूनानी दवाओं पर सरकार सरकार के आयुष मंत्रालय ने आयुर्वेद और यूनानी दवाओं के भ्रामक विज्ञापनों पर चेतावनी जारी की है और मंत्रालय के अनुसार आयुर्वेद और यूनानी दवा निर्माता झूठे दावों के विज्ञापनों से दूरी बनाए एवं दवा के लेबल चिकित्सक की देखरेख के एडवाइजरी जारी करे, यानी अब से दवाओं के उपयोग के भ्रामक विज्ञापन जारी नहीं किए जा सकेंगे। अगर कोई भी दवा निर्माता भ्रामक विज्ञापन जारी करेंगे तो उनके खिलाफ कार्यवाही की जाएगी। जी हां, सरकार एक्ट के तहत उन पर पेनाल्टी लगाएगी एवं आयुर्वेद एवं यूनानी दवा का सेवन चिकित्सक की देखरेख में लिया जाएगा। ऐसी चेतावनी भी लिखनी पड़ेगी। इसके अलावा स्वयं बीमारी की पहचान और इसका इलाज न करने की सलाह भी दवा निर्माता को देनी होगी। अगर ग्राहकों को ऐसे भ्रामक विज्ञापन दिखते हैं तो इसकी रिपोर्ट राज्य आयुष मंत्रालय और लाइसेंस अथॉरिटी को करने की सलाह दी गई है ताकि उचित कार्यवाही की जा सके। तो आज के लिए Fin10 is signing off and always remember, safe investing is always happy investing. बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Nation Mirror.